तो नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है JHARKHAND EDUCATION HUB में। मैं हूं रितेश और आज हम लोग झारखंड के करंट अफेयर्स के बारे में बात करने वाले हैं। तो आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस धमाकेदार सेशन में। आज है 14 जून और 14 जून से झारखंड के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे आज के इस क्लास में हम उन करंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करने वाले हैं। ये क्लास झारखंड के सभी एग्जामों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप झारखंड के किसी भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल जो है वो साबित होगा। ठीक है, चलिए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं और क्लास की बात करेंगे। इस क्लास का Pdf आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक के थ्रू आसानी से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर पाएंगे। ठीक है, और इस क्लास को हम लोग प्रॉपर मैपिंग के जरिए करते हैं और बहुत ही डिटेल में हम लोग करंट अफेयर्स का एनालाइज करते हैं और करंट अफेयर्स को बहुत ही अच्छे से समझते हैं। ठीक है, तो चलिए क्लास को शुरू करें। Are you ready guys? Class को शुरू करें हम लोग। तो चलिए क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। झारखंड के कृषि विभाग के द्वारा मानसून में कितने पौधे लगाने का जो लक्ष्य है वो रखा गया है। यानी झारखंड कृषि विभाग की बात करेंगे, झारखंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की बात करेंगे, तो झारखंड के एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा ये जो मानसून अभी आ रहा है, आप लोग अभी देख रहे होंगे कि मानसून अभी आने वाला है। आ, मौसम विभाग के द्वारा जो प्रिडिक्शन है वो 15-16 का रखा गया है कि 15-16 जून तक झारखंड में मानसून जो है वो एंटर कर जाएगा। ठीक है, केरल के रास्ते होते हुए झारखंड में मानसून जो है, मतलब भारत में जो मानसून है वो एंटर कर रहा है और कहा जा रहा है कि केरल में ऑलरेडी मानसून एंटर कर गया है। झारखंड में 15-16 जून तक यानी कल या फिर परसों झारखंड में मानसून जो है वो एंटर कर जाएगा। ठीक है, जब मानसून एंटर कर जाएगा तो झारखंड का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, झारखंड का जो कृषि विभाग है, उसके द्वारा ये टारगेट रखा गया है कि मानसून में हम लोग झारखंड में क्या करेंगे, मानसून में हम लोग झारखंड में कुछ पौधे जो है वो लगाएंगे। कुछ पौधे लगाने से क्या होगा, झारखंड का जो फॉरेस्ट एरिया होगा, झारखंड का फॉरेस्ट एरिया बढ़ेगा और झारखंड का जो वातावरण है, झारखंड का जो एनवायरनमेंट है वो एनवायरनमेंट अच्छा होगा। झारखंड में एयर की जो क्वालिटी है वो एयर की क्वालिटी अच्छी होगी। ठीक है, कई सारे टारगेट को लेकर झारखंड का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, कृषि विभाग है, उसके द्वारा एक टारगेट रखा गया है कि झारखंड में दो करोड़ पैंतीस लाख, टू पॉइंट थ्री फाइव करोड़ यानी दो करोड़ पैंतीस लाख पौधे जो है लगाएंगे इस वर्ष मानसून में। ठीक है, तो आप इस चीज को याद रखेंगे, झारखंड का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, झारखंड का जो कृषि विभाग है, उसके द्वारा ये टारगेट लिया गया है कि झारखंड में इस वर्ष मानसून में हम लोग दो करोड़ पैंतीस लाख पौधे जो है वो लगाएंगे। ठीक है, अब आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये बताइए मानसून में ही हम लोग पौधे क्यों लगा रहे हैं, झारखंड कृषि विभाग के द्वारा मानसून में ही पौधे लगाने का टारगेट जो है वो क्यों रखा गया है। देखिए क्यों, क्योंकि मानसून में बारिश अच्छी खासी होती है। बारिश अच्छी खासी जब होती है तो वो जो पौधे हैं वो बढ़ जाते हैं, पौधे अपनी जड़ जो है जमीन के अंदर बना लेते हैं, जिससे पौधे मानसून के बाद भी आसानी से जमीन से पानी को खींचकर अपनी जो जरूरत है वो पूरा कर पाते हैं। अगर वही बात करेंगे समर के टाइम पे, गर्मी के टाइम पे अगर हम पौधे को लगा देंगे तो हमें क्या होगा, गर्मी के टाइम पे पौधे तो हम लगा देंगे, लेकिन प्रॉब्लम ये होगा कि हमें टाइम टू टाइम उनको पानी देना होगा। और आप सोचिए दो करोड़ पैंतीस लाख अगर पौधे हमने लगा दिए समर के टाइम पे, गर्मी के टाइम पे, और उन्हें आप समर टाइम टू टाइम पानी दे पाइएगा? नहीं दे पाएंगे। इसीलिए मानसून में वर्षा होगी, पानी पौधों को अपने आप मिलेगा, मानसून में जो धूप है वो ज्यादा नहीं होती है। तो कई सारे रीजन है जिसके कारण झारखंड का जो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है उसके द्वारा ये टारगेट रखा गया है कि इस वर्ष मानसून में झारखंड कृषि विभाग दो करोड़ और पैंतीस लाख जो पौधे हैं वो लगाएगी। अब ये डिजिट जो है वो बढ़ सकता है। कैसे बढ़ सकता है? आप और हम सब मिलकर अगर एक एक पौधा भी लगा ले तो ये डिजिट जो है वो बढ़ जाएगा। तो इसीलिए आप लोग भी मानसून में एक पौधा, कम से कम एक पौधा जरूर लगाए। झारखंड के पॉपुलेशन की बात करेंगे तो लगभग ढाई तीन करोड़ झारखंड का पॉपुलेशन है, और अगर ढाई करोड़ लोग एक एक पौधा लगा लिए तो ढाई करोड़ लगभग सरकार लगा रही है और ढाई करोड़ हम लगा रहे हैं, तो पांच करोड़ पौधे लग जाएंगे हमारे झारखंड में। तो झारखंड का जो फॉरेस्ट एरिया है वो फॉरेस्ट एरिया बढ़ जाएगा, और फॉरेस्ट एरिया बढ़ने से आप लोगों को कितना फायदा होगा तो आप लोग सभी जानते ही हैं। झारखंड का एनवायरनमेंट अच्छा होगा, झारखंड में जो हवा की क्वालिटी है वो अच्छी होगी, लोगों को पेड़ पौधों से जो क्लाइमेट है क्लाइमेट भी चेंज होगा। तो बहुत सारी चीजें, गर्मी कम होगी, ठंडी कम होगी, बरसात अच्छी होगी, कई सारे कारण है। अगर हम लोग पेड़ पौधे लगाते हैं तो कई सारे फैक्ट है उनके हम लोग देखने को मिलते हैं हमें, ठीक है। तो झारखंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा ये टारगेट जो है रखा गया है कि इस वर्ष मानसून में हम लोग दो करोड़ पैंतीस लाख जो पौधे हैं वो लगाएंगे, ठीक है। खैर अभी हम लोग बात करते हैं झारखंड के फॉरेस्ट एरिया की। टारगेट यही रखा गया है कि झारखंड का फॉरेस्ट एरिया जो है उसे बढ़ाया जाए। झारखंड के फॉरेस्ट एरिया की बात करेंगे लगभग 29.76% या फिर 29.80% का जो फॉरेस्ट एरिया अभी है करंट में झारखंड में, यानी मोटे मोटे तौर पर हम लोग अगर कहें कि 30%, 50% अगर क्रॉस करती है तो हम लोग उसे एक राउंड फिगर में 30% मान लेते हैं। तो 30% यानी 30% हिस्से पर झारखंड में फॉरेस्ट है। एक्चुअली कोई भी लैंड एरिया होना चाहिए, उस लैंड एरिया पे 33%, वन बाई थर्ड जो एरिया है उसमें लैंड सॉरी फॉरेस्ट जो है वो होना चाहिए। फिर भी हमारे झारखंड की स्थिति थोड़ी अच्छी है, लगभग 30% हिस्से पर झारखंड में वन जो है वो पाए जाते हैं। और अगर हम लोग इसी को कंपेयर करें भारत के साथ में, तो भारत में लगभग 24 टू 25% एरिया पे फॉरेस्ट है, यानी जंगल है, ठीक है। तो बाकी आप यहाँ पे चीजें देख सकते हैं। मानसून में झारखंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा 2.35 करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया है। वर्तमान में झारखंड में 29.76% क्षेत्र में वन है। कहा कितने परसेंट? तो 29.76% यानी लगभग हम लोग कह सकते हैं कि 30%। आप लोग ओवरऑल मान के चलिए कि राउंड फिगर में 30%, ठीक है। तो 30% क्षेत्र में वन है। लेकिन अगर बात करेंगे सबसे अच्छा कौन सा होता है, तो मिनिमम जो है किसी भी राज्य में या फिर किसी भी देश में 33% वन जो है होना चाहिए मिनिमम। ये मिनिमम क्राइटेरिया है कि किसी भी राज्य में या फिर किसी भी देश में अगर 33% एरिया पे वन होता है, फॉरेस्ट होती है, तो वहां का क्लाइमेट जो है, वहां का एनवायरनमेंट अच्छा माना जाता है, ठीक है। चलिए, झारखंड भी ज्यादा दूर नहीं है और हमारे द्वारा लगातार अगर प्रयास किया जाए कि हम लोग अगर अपने फॉरेस्ट एरिया को बढ़ाएं तो हो सकता है कि हम लोग 33% तक पहुंच जाए आने वाले 4-5 सालों में, ठीक है। और इसके लिए जो है झारखंड सरकार के द्वारा 50 करोड़ का जो बजट है वो भी रखा गया है, यानी इन 2 करोड़ 35 लाख पौधों को लगाने के लिए झारखंड सरकार के द्वारा लगभग 50 करोड़ का जो अमाउंट है वो खर्चा किया जाएगा, ठीक है। तो आप ये मेरे पीछे देख पा रहे हैं, एक पौधा आप भी लगाएं, सरकार तो लगा ही रही है, लेकिन एक पौधा आप भी जरूर लगाएं, ठीक है। तो झारखंड के फॉरेस्ट एरिया की बात करेंगे लगभग 30% है। आप लोग इस चीज को याद रखेंगे। हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए कि झारखंड में टोटल कितना जो है फॉरेस्ट एरिया है, तो झारखंड में 29.70% आप लोग मान के रखिए, या फिर 80% या फिर आप लोग ओवरऑल मान के चलिए कि 29.80% या फिर 30%, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। समझ में आ गया वो, कोई दिक्कत नहीं है वहां तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब झारखंड के कितने जिलों में गोधन न्याय योजना की शुरुआत जो है वो किया गया है। गोधन न्याय योजना, ये जो योजना है पहले छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा शुरू किया गया था। छत्तीसगढ़ राज्य में छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा गोधन न्याय योजना की शुरुआत जो है वो की गई थी। ठीक है, झारखंड में भी गोधन न्याय योजना की शुरुआत की गई है किसके द्वारा? तो झारखंड के कृषि मंत्री हैं कौन? बादल पत्रलेख। और बादल पत्रलेख के द्वारा ही झारखंड के कितने जिलों में? झारखंड के पांच जिलों में। ठीक है, एक हाथ, तो झारखंड के पांच जिलों में गोधन न्याय योजना की शुरुआत जो है झारखंड में की गई है। किसके द्वारा की गई है? तो झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के द्वारा किया गया है। अब ये जो गोधन न्याय योजना है ये कैसी योजना है, इसमें होता क्या है? तो इसमें जो भी गोपालक होते हैं, गोपालक का मतलब वैसे लोग जो गाय को पालते हैं, ठीक है, उन गोपालकों से गोबर को क्या करती है सरकार, खरीदती है। सरकार ने खरीद लिया गोबर, अब उस गोबर को कंपोस्ट करके उसे खाद में परिवर्तित किया जाता है। उस गोबर को कंपोस्ट करके खाद में परिवर्तित किया जाता है और उस खाद को किसानों में बांटा जाता है ताकि किसान जो है खाद का उपयोग करे और किसानों की फसल जो है वो अच्छी हो। ये है गोधन न्याय योजना। आई होप आप लोग गोधन न्याय योजना के बारे में समझ गए होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे दूसरा एक और पॉइंट आता है कि सर आपने कहा किसानों जो गोपालक है उन गोपालकों से सरकार जो है क्या करती है, सरकार गोबर को खरीदती है। ठीक है, तो सर कितने रुपए में सरकार जो है, झारखंड सरकार की बात करेंगे, झारखंड सरकार ने दो रुपये प्रति किलो रेट जो है फिक्स किया है। गोबर जो है सरकार गोपालकों से दो रुपये प्रति किलो की दर से खरीदेगी और उस गोबर को कंपोस्ट करके खाद बनाएगी और खाद बनाने के बाद उस गोबर को किसानों में बांटा जाएगा ताकि किसान जो है उस खाद का उपयोग करके अपनी फसल को अच्छा कर सके। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। झारखंड में जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए और जैविक कृषि के क्षेत्र में झारखंड को अलग पहचान दिलाने के लिए गोधन न्याय योजना की शुरुआत किया गया है झारखंड के पांच जिलों में। कितने जिलों में? झारखंड के पांच जिलों में। अब ये पांच जिले कौन कौन से हैं? रांची, देवघर, पलामू, पूर्वी सिंहभूम और गिरिडीह। आप ये पांच जिले सबसे पहले देखिए, ये वो पांच जिले हैं जहां पे गोधन न्याय योजना की शुरुआत झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के द्वारा किया गया है। कहां पे? रांची, देवघर, पलामू, पूर्वी सिंहभूम और गिरिडीह। और यही वो झारखंड के पांच जिले हैं जहां पे सबसे पहले गोधन न्याय योजना की शुरुआत जो है झारखंड सरकार के द्वारा किया गया है। ठीक है, अब कितने रुपए में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से झारखंड सरकार जो है गोपालकों से, यानी जो लोग गाय को पालते हैं, ठीक है, तो गोपालकों से गोबर जो है वो खरीदेगी, उस गोबर को कंपोस्ट करेगी, खाद में परिवर्तित करेगी और बाद में किसानों को ये जो खाद है वो दे दिया जाएगा। तो झारखंड में गोधन न्याय योजना की शुरुआत हुई झारखंड के पांच जिलों में। ठीक है, चलिए, तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से गोबर को कंपोस्ट करके खाद में परिवर्तित किया जाता है और उसके बाद किसान जो है इस खाद का उपयोग करते हैं अपनी फसल को ज्यादा बढ़ाने के लिए। ठीक है, चलिए, तो यहां तक आपको क्लियर है गोधन न्याय योजना। हम लोग गोधन न्याय योजना के बारे में देखें, झारखंड के पांच जिलों में इसकी शुरुआत की गई है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कब दस साप्ताहिक पुस्तक का लोकार्पण जो है किया गया है। ये एक पुस्तक है, कौन सी पुस्तक? इसका नाम है दस साप्ताहिक। ठीक है, ये एक पुस्तक है दस साप्ताहिक, और दस साप्ताहिक पुस्तक का जो लोकार्पण है वो बारह जून को, कब? बारह जून को किया गया है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बारह जून। बारह जून को दस साप्ताहिक पुस्तक, एक पुस्तक है, एक बुक है, इसका लोकार्पण जो है वो किया गया है। ठीक है, अब इस पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक के लेखक को आप लोग याद रखेंगे प्रतिभा प्रसाद। ठीक है, प्रतिभा प्रसाद इस पुस्तक के लेखक है। पुस्तक का नाम क्या है? दस सप्ताह की। ठीक है, दस सप्ताह की। और बारह जून को इस पुस्तक का लोकार्पण जो है वो किया गया है। आप इस आर्टिकल को देख सकते हैं। ठीक है, दस सप्ताह की पुस्तक का हुआ लोकार्पण। तो इस पुस्तक से सबसे इंपॉर्टेंट है इसके लेखक कौन है? प्रतिभा प्रसाद। ठीक है, प्रतिभा प्रसाद को आप लोग याद रखिए, इस पुस्तक को प्रतिभा प्रसाद के द्वारा लिखा जो है वो गया है। ठीक है, बाकी डिटेल्स आपको इस आर्टिकल में मिल जाएगी, आप इस आर्टिकल को पढ़कर सभी डिटेल्स को देख सकते हैं। और ये पूरा कंटेंट आपको Pdf फॉर्मेट में मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल का जो नाम है वो JHARKHAND EDUCATION HUB के नाम से आपको मिलेगा। टेलीग्राम का लिंक आपको इस क्लास के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाके टेलीग्राम चैनल को देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आइए बात करते हैं। हाल ही में भारतीय आर्चरी टीम में झारखंड के कितने खिलाड़ियों का चयन जो है वो किया गया है? भारतीय आर्चरी टीम यानी भारतीय तीरंदाजी टीम में झारखंड के कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? झारखंड के तीन सॉरी दो खिलाड़ियों का, झारखंड के दो खिलाड़ियों का चयन जो है वो किया गया है। ठीक है, किनका किनका चयन किया गया है? मृणाल चौहान, मृणाल चौहान, अंकिता भकत।
अब बात करेंगे सबसे पहले अंकिता भगत के बारे में। तो आपको इसी क्लास में सुबह पांच बजे के इस करंट अफेयर के क्लास में आपको बताया गया था कि अंकिता भगत जो है झारखंड की तीरंदाजी खिलाड़ी है और ये राष्ट्रीय स्तर की झारखंड की तीरंदाजी खिलाड़ी है और इन्हें जो है बीएसएफ के द्वारा हाल ही में नौकरी जो है वो दी गई है। झारखंड के दो खिलाड़ियों को नौकरी मिली है, एक तो अंकिता भगत जिन्हें बीएसएफ के द्वारा नौकरी दी गई है, दूसरे कौन है? आशा किरण बारला जिन्हें रेलवे के द्वारा नौकरी दी गई है। और इन दोनों के बारे में आपको बताया गया है, ये दोनों ही झारखंड की अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी है। आशा किरण बारला एथलीट है, झारखंड की अंतर्राष्ट्रीय एथलीट है, इंटरनेशनल एथलीट है। और बात करेंगे अंकिता भगत की, तो अंकिता भगत जो है झारखंड की अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाजी खिलाड़ी है, आर्चरी प्लेयर है। और भारतीय आर्चरी टीम में झारखंड के दो खिलाड़ियों का जो चयन है वो किया गया है। इन दोनों खिलाड़ियों को भारतीय टीम में शामिल किया गया है, मृणाल चौहान और अंकिता भगत। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दो। ठीक है, आइए बात करते हैं। देखिए झारखंड के दो खिलाड़ी आर्चरी टीम में, मृणाल चौहान, अंकिता भगत। ठीक है, और क्यों किया गया है, क्यों? तो 13 से 18 जून तक कोलंबिया में, कहां पे? कोलंबिया में आर्चरी वर्ल्ड कप का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। कोलंबिया में 13 से 18 जून तक आर्चरी वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा रहा है और इसी आर्चरी वर्ल्ड कप के लिए झारखंड के दो खिलाड़ियों का चयन जो है भारतीय टीम में किया गया है। ये आप देख सकते हैं अंकिता भगत, और ये जो है झारखंड की अंतर्राष्ट्रीय आर्चरी खिलाड़ी है और इन्हें हाल ही में बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, तो बीएसएफ के द्वारा नौकरी जो है इन्हें दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। हाल ही में जूनियर महिला एशिया कप में किस देश की टीम जो है विजेता बन गई है? तो जूनियर महिला एशिया हॉकी कप, इसमें पहली बार भारत की टीम, हमारे देश की टीम जो है विजेता बनी है। और ये बताते हुए आपको बहुत ही फक्र हो रहा है मुझे कि भारत की टीम जो है पहली बार जूनियर महिला हॉकी एशिया कप में विजेता बन गई है। ठीक है, भारत की टीम विजेता बन गई है, आप लोग इस चीज को याद रखेंगे। ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इंडिया, यानी भारत की टीम विजेता बनी है। ठीक है, अब बात करेंगे, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी है, क्यों? क्योंकि भारत की टीम विजेता बनी है और पहली बार बनी है। ठीक है, पहली बार बन गई है इसलिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टीम में झारखंड के दो खिलाड़ी शामिल है। इस टीम की बात करेंगे, इस टीम में झारखंड के सॉरी तीन खिलाड़ी हैं। कितने खिलाड़ी है? तीन। अब ये तीन खिलाड़ी कौन कौन से, आइए देखिए। आपको बताया गया था इसी क्लास में कि झारखंड के तीन खिलाड़ियों का चयन किया गया है, दीपिका सोरेंग, महिमा टेटे और रोपनी कुमारी। जिन लोगों को याद है उन लोगों को समझ में आ गया होगा। आपको बताया गया था कि जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम में झारखंड के कितने खिलाड़ियों का, तीन खिलाड़ियों का, दीपिका सोरेंग, महिमा टेटे और रोपनी कुमारी का चयन जो है किया गया था। और इसी जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम जो है वो विजेता जो है बन गई है। फाइनल में इन्होंने साउथ अफ्रीका को दो एक से हरा दिया है और साउथ अफ्रीका को हराकर ये जो है विजेता बन गई है। यानी आप लोग इस चीज को याद रखेंगे कि फाइनल में इन्होंने किसे हराया है, साउथ अफ्रीका को हराया है। ठीक है, चलिए, और हॉकी इंडिया, यहां पे एक और चीज है, हॉकी इंडिया के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया है, घोषणा की गई है कि जो भी खिलाड़ी इस खेल का हिस्सा बने हैं, भारत के, भारत के जो भी खिलाड़ी इस खेल का हिस्सा बने हैं, यानी भारतीय टीम के सभी खिलाड़ियों को दो लाख रुपए की पुरस्कार राशि दिया जाएगा हॉकी इंडिया के द्वारा। दो लाख रुपए की पुरस्कार राशि जो है हॉकी इंडिया के द्वारा दिया जाएगा। यानी, यानी उनको खेलने के लिए जितने पैसे मिले हैं उतना तो सही है, वो तो है ही, लेकिन हॉकी इंडिया एक्स्ट्रा में हर खिलाड़ी को दो लाख करके पुरस्कार राशि देगी। ठीक है, तो आप ये देख सकते हैं भारतीय टीम को, और इस भारतीय टीम में झारखंड के भी तीन खिलाड़ी शामिल है, इसीलिए हमारे झारखंड के लिए भी एक गौरव की बात है और साथ ही साथ हर भारतीय के लिए ये एक गौरव की बात हो गई, लेकिन हमारे झारखंड के लिए दुगनी बात है। पहला तो सब सर्वोपरि हमारा देश का टीम जो है वो विजेता बना है। दूसरा, हमारे इस देश के टीम में हमारे झारखंड का भी कंट्रीब्यूट रहा है, झारखंड के भी तीन खिलाड़ी इस देश के टीम में, हमारे भारत के टीम में है, ठीक है, शामिल है। तो आप इस टीम को देख सकते हैं। ठीक है, तो भारतीय टीम जो है वो विजेता बन गई है। चलिए, तो यहां तक सभी चीजें क्लियर है एकदम अच्छे से। तो चलिए, ये कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे जिसके बारे में आज के इस क्लास में हम लोग चर्चा किए हैं और अच्छे से झारखंड के करंट अफेयर्स के बारे में देखे हैं। अब देखते हैं कल जो क्लास हुआ था उस क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन कुछ यूं था कि वित्त वर्ष यानी फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में झारखंड का जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है उसे शराब से, वाइन से कितने रुपए का रेवेन्यू जो है एक वर्ष में जनरेट हुआ है। तो झारखंड के रेवेन्यू डिपार्टमेंट को एक वर्ष में दो हजार चौवन करोड़ का जो अमाउंट है वो मिला है। ठीक है, तो सोच सकते हैं एक वर्ष में झारखंड के रेवेन्यू डिपार्टमेंट को केवल शराब से दो हजार चौवन करोड़ का जो राशि है वो मिल गया है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, दो हजार और चौवन करोड़। और देखते हैं इस क्वेश्चन का सबसे आंसर जो है किनके द्वारा दिया गया है।
तो नमी शारदा, नमी शारदा के द्वारा इस क्वेश्चन का सबसे अच्छा आंसर दिया गया है। आप आंसर को देख सकते हैं कि 2022-23 में शराब से राजस्व जो है प्राप्त कितना हुआ है झारखंड के रेवेन्यू डिपार्टमेंट को, दो हज़ार चौवन करोड़। 2023-24 में ये टारगेट जो है 2560 करोड़ का रखा गया है। मई 2023 में 386 करोड़ की शराब की जो बिक्री है वो हुई है झारखंड में, और एक महीने में सबसे ज्यादा शराब की बिक्री मई 2023 में ही हुआ है। 386 करोड़ का जो शराब का बिक्री है मई 2023 में हुआ है। जेएसबीसीएल के द्वारा झारखंड के 19 जिलों में शराब की बिक्री जो है की जाती है। जेएसबीसीएल का मतलब है Jharkhand state beverage corporation limited. तो ये जो भी चीज लिखी है इसके बारे में आप लोगों को बता जा, बताया गया है, ठीक है। आप लोग सभी इसके बारे में जानते हैं और जितने भी लोगों ने आंसर दिया है उनमें सबसे अच्छा आंसर जो है नमी शारदा जी का रहा है, और इन्होंने बहुत एक एक पॉइंट को बहुत ही अच्छे से लिखा है और जो चीजें आप लोगों को कई क्लासों में बताया गया है उन चीजों को मिलाकर इन्होंने एक ही बार में आंसर जो है वो दिया है। तो सबसे अच्छा आंसर जो है इनका रहा है। चलिए आज के लिए आपका क्वेश्चन देखते हैं क्या है आज के लिए आपका क्वेश्चन। तो आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में ड्रॉप आउट की दर जो है वो कितनी है, यानी ड्रॉप आउट का जो एवरेज रेट है वो कितना है। झारखंड में जो स्टूडेंट जो है पढ़ाई करते हैं उनमें से कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो पढ़ाई को बीच में ही छोड़ देते हैं और पढ़ाई से ड्रॉप आउट कर लेते हैं। तो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में ड्रॉप आउट का जो रेट है वो कितना है। तो इस क्वेश्चन का जो भी सही आंसर होगा आप लोग कमेंट करके बताएंगे, साथ ही साथ इसके बारे में आप लोग डिटेल में लिखेंगे और जिसका भी आंसर सबसे अच्छा होगा उसके आंसर को आप लोगों के लिए कल दिखाया जाएगा कि इस क्वेश्चन का सबसे अच्छा आंसर जो है वो किनके द्वारा दिया गया है, ठीक है। तो चलिए फिलहाल आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। I hope कि आप लोगों को ये जो क्लास है ये बहुत ही अच्छा लगा होगा और इस क्लास में आप लोग झारखंड के सभी करंट अफेयर्स के बारे में समझ गए होंगे, आपको कोई डाउट जो है वो नहीं होगा। अगर फिर भी आपको कोई डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें आपका डाउट क्या है। और ऐसे अगर कोई लोग हैं, ऐसे कोई स्टूडेंट है जो पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं और इस चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर ले और इस वीडियो को एक लाइक भी जरूर कर दे। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.